हालो दोस्तों आज हमारे पास में Samsung Z2 Pro फोन रिपेर के लिए आया हुआ है और जैसे कि यह वाटर डेमेज होने के करण इसमें डिस्प्ले आना बंद हो चुका है फोन को हम ओन करते हैं तो फोन वाइब्रेट हो गया है लेकिन डिस्प्ले पर अभी भी कुछ भी नहीं आ रहा है तो ऐसी इस्तिती में पूरा डिस्प्ले चैन्न ही होता है सुर्फ डिस्प्ले करेंटर में ही प्रोबलम है जैसे की कस्टमर ने बोला है कि यह वाटर डेमेज हुआ है तो इसको हम से देखते हैं तो मैं आपको बताता हूं इसको कुछ प्रेंट में दिक्कत है विसे इसका एक ही प्रिंट इसका खराब है तो यहां पर एक प्रिंट हड़ चुका है जिसके कारण इसमें लाइट नहीं आ रही है और जिदि हम इदर से गिनते हैं तो इदर से च्छटा नंबर का प्रेंट बनता है और यहां से हम गिनते हैं तो तो 6 नंबर का प्रिंट इसकेड नंबर वाला बनेगा पत्ले वाले जो लेग है इसके पास में यहां पर तो हमें एक जंपर यहां से इस वाले लाइन पर जंपर लगाना है जंपर के लिए हमें जैसे कि दोस्तों जंपर वायर ले रखा है बिल्कुल पतला, जो भी आप यूज़ करते हो, इसमसे पतला जम तो आया होगा वही हमें यूज़ करना है, हमने दोनों तरफ से इसको लिए कर दिया है, और अप दोस्तों हमें क्या करना होगा, कि इस तरफ और इस तरफ दो कट लगाने पड़ेंगे, इस तरफ हम नहीं हम पर जोड़ दें लगाना है जो की कट के द्वारा है कि अ क्यों दोस्तों यह अध्यान हमें जनाती जाव जोड़नाा है वह हमें hair हमें छिलनी है कि कै तो सेटे कि Liberty at the second number के लाइने यह रही का पुछ इसी से ही है तो है क्यरा आपको हटाना है प्रस्ट से इसको साफ कर देते हैं तो यहां पर एक कट लग चुका है सेकेंड नमबर पर यहां पर हम सोल्डर कर देते हैं दोस्तों इसके लिए हमें हलका सा पेस्ट लगाना पड़ेगा एक हलका सा पेस्ट इस साइड भी हम लगा लेते हैं सोल्डर लिया और एक प्रिंट बना दिया ताकि यहां पर हमारा तार जुड़ सके है तो दोस्तों एक जंपर मैंने च्छटा नमबर का जो प्रिंट था उस पर लगा दिया है मैं आपको जूम करें दिखा दियता हूं कि आपको सेकंड थार फॉर्ट छटे नमबर पर हमने यहां पर जोड़ दिया है कि यह पिल्कुर बारिक वाली लेनी है तब यह काम हुगा और एक जंपर हमें इस पर जोड़ना आगों ले पर छोड़ने के लिए आपको जोडना है दोस्तों वह इस परकार नहीं जोडना है आपको गूमा कर जोडना है मतलब इस परकार से ऐसे जोडना है अब टाकि वह एजली तूटेगा नहीं यहां पर रखते हमें हुआ है तो यह वायर हमने सेकेंड जो च्छटा नंबर का वैर था वह इस परकार जोड़ दिया बस अब आपको इसको इस परकार से इसको पनेक्ट कर देना है वायर भार लेगा तो इजली तूटेगा नहीं अब यह हमने बेटे ली इसको डाला और इसको ओन किया और यह हमारा डिस्प्ले ओन तो दोस्तों सेमसंग जे टू प्रोब में जब भी डिस्प्ले का प्रोब्लम आ जाए जिसमें डिस्प्ले कुछ भी नहीं दिख रहा है वाटर डेमिज हो चुका है तो इसे हम जम्पर पास में सम्मेट के रख दीजिए इसी के पास में इस पर कार दो और हलकी से एक टेप लगा दीजिए इस पर तो यह 100% वर्क करेगा और दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना थेंक्यू वाचिंग इस वीडियो